वीवीपैट से जो अभी वर्चुअल पैट से निकल दिखती हुई नज़र आती है और उस पर्ची को डालने के बाद उसी की काउंटिंग की जाएगी कि जब हम सारे लोगों का पैसे से ही वीवीपैट और ईवीएम मशीनें खरीदी जाती हैं, हमारे ही पैसे लेकर के इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA हमें पर्ची नहीं दिखा रहा है। यदि हमने जिसको वोट डाला है वह व्यक्ति को वोट पहुँच रही है या नहीं, ये हमारे कॉन्फिडेंस का विषय है। यदि ईवीएम मशीन को हटा दिया जाए तो मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को 180 सीट से ज़्यादा नहीं मिल सकती है। जो पूरे भारत देश की आवाज़ बन के उभरे हैं इस समय पर, उनकी इन चीज़ों को क्यों इन्होंने बैन करके रखा है? या उनको डिमोनेटाइज करना, या उनकी रीच को कंट्रोल करना, या उनको रोकना, या उनके अकाउंट को सस्पेंड करना, ये किस नियम के तहत पर है कि यदि ईवीएम को हटा दिया जाए तो 180 सीट भी आप नहीं पाते बीजेपी। मेरे प्रेस के साथियों को मैं बहुत बहुत नमस्कार और 140 करोड़ की जनता को बहुत बहुत नमस्कार करता हूँ। साथ में मैं यह भी बोलना चाहता हूँ कि कल जो सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस किया है वो डेमोक्रेसी के लिए 140 करोड़ की जनता के लिए बहुत बड़ी एक खुशखबरी भी है। और जहाँ चुनाव सर पर मंडरा रहा है, आपको पता है अप्रैल महीने से ही चुनाव की वोटिंग वगैरह सारी शुरू होने वाली है। उसमें यह इम्पोर्टेंट अभी तक हो गया कि यह लोकसभा के चुनाव 2024 का लोकसभा का चुनाव होने वाला है, उसमें ईवीएम और वीवीपैट की पर्ची को लेकर के 100% जो काउंटिंग को लेकर के सवाल है, वह सवाल अब भारत देश की जनता के सामने आ गया है। इसके साथ में सुप्रीम कोर्ट ने इनमें दोनों party, chief election commission of India और उसके साथ में और भी जी सेकंड जो रिस्पोंडेंट है उनको भी नोटिस करके इस चीज़ को बोला है कि 100% वीवीपैट में यदि मैं काउंटिंग करने के लिए आपको अलाउ करता हूँ तो उसमें क्या समस्या, आपके क्या इंस्टेंट है, what is the instant of you. Point number one. अब यहाँ से मैं शुरुआत कर रहा हूँ। पहला इसमें ग्राउंड जो इस केस का है, पहला केस का जो ग्राउंड है उसमें मैं आपसे बोलना चाहता हूँ पॉइंट नंबर वन कि यदि ये हंड्रेड परसेंट वीवीपैट से जो पर्ची निकलती है, दिखती है, फिजिकली भी मिले तो उसको हमें काउंट करने में फाइव टू सिक्स आवर लगते हैं। वो एक दिन में भी संभव है। पाँच बजे तक चुनाव की पोलिंग लगभग सारी पोलिंगों की ख़त्म हो जाती है। पर इसके माध्यम से मैं यह भी बोलना चाहता हूँ आपसे कि यदि पाँच बजे चुनाव ख़त्म हो जाता है तो लगभग चार पाँच घंटे यदि आपको और एक्स्ट्रा दे दिए जाएँ तो आप उसके पूरे रिजल्ट पोलिंग लेवल पर डिक्लेयर कर सकते हैं। जैसा कि इसका बहुत बड़ा जीता जागता उदाहरण मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान में तीनों जो पंचायत के चुनाव, तीन स्तरीय जो चुनाव होता है उसमें साथ में करके यह साबित किया गया। पॉइंट नंबर वन है इसका। Point number two, there is the twenty four lakhs VVPAT purchased by the Election Commission of India in five, uh, five thousand lakh rupees. तो आपसे यह बोलना चाहता हूँ कि 24 लाख जो वीवीपैट्स खरीदे गए हैं, जिनकी कॉस्ट प्राइस लगभग पाँच हज़ार करोड़ से ऊपर की है। यह हमारे और आपके पैसे के हैं, पहला। दूसरा, इसके साथ में मैं आपसे यह भी बोलना चाहता हूँ, हमारे आपके टैक्सेस से पैसे हैं। तीसरा, यह कंसोलिडेट फंड जो भारत देश की संचय निधि जिसको बोला जाता है हिंदी में, उसके पैसे निकाल करके किए जाते हैं काम। Election commission is the not a part of the government, it is a part of the constitution. अब इसके माध्यम से स्पष्ट हो गया कि जब हम सारे लोगों का पैसे से ही वीवीपैट और ईवीएम मशीनें खरीदी जाती हैं और कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA, तो हमें आपको यह भी बताने की आवश्यकता नहीं है कि हमें यह भी राइट है कि उन पर्चियों को हम और आप देखें, हमारे और आपके पैसे का वो सारी चीज़ें परचेज की जा रही हैं जिसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA नहीं दिखा रहा है। इसको लेकर के यह पिटीशन थी। हम लोगों की प्रायर थी कि हंड्रेड परसेंट इसकी जो फिजिकली वीवीपैट से जो अभी वर्चुअल पैट से निकल दिखती हुई नज़र आती है वो फिजिकल भी निकलनी चाहिए और फिजिकली प्रत्येक व्यक्ति को मिलना चाहिए। और इसके साथ में वह प्रत्येक व्यक्ति जो वोट कास्टिंग करेगा, यानी जो वोट चुनाव में वोट डालेगा, उसको लेकर के होनी चाहिए। और वो व्यक्ति बाजू में बैलेट बॉक्स रखा रहेगा, उस बैलेट बॉक्स में डालेगा उस पर्ची को, और उस पर्ची को डालने के बाद उसी की काउंटिंग की जाएगी। काउंटिंग करने के बाद मैं आपसे यह बोलना चाहता हूँ कि थ्री स्तर में, यानी वीवीपैट, ईवीएम और बैलेट बॉक्स की जो पर्ची है, फिजिकल पर्ची, वह बैलेट बॉक्स की पर्ची से ही तीनों चीज़ों को मिलान करने के बाद फिजिकली रूप से रिजल्ट डिक्लेयर किया जाए। यह हमारे नेक्स्ट पेयर है, आर्गूमेंट ऑफ द ग्राउंड है आपका केस का। पॉइंट नंबर नेक्स्ट यानी थ्री और फोर। इसके साथ में हमने पांच चीज़ों पर और भी जो छोटे-छोटे क्वेश्चन सब पॉइंट्स थे। यदि इलेक्शन कमीशन को यह पता है कि भारत देश की संचय निधि से और प्रत्येक टैक्स पेयर के पैसे से यह सारी चीज़ें की जा रही हैं, तो इलेक्शन कमीशन की जवाबदेही है और हमारी आपकी जिम्मेदारी भी है कि जिस चीज़ को लेकर के हम सारे लोग पैसे देते हैं, हमारी ही पैसे लेकर के इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA हमें पर्ची नहीं दिखा रहा है। उस पर्ची की क्या कॉस्ट है? कुछ नहीं, न के बराबर है। हमें और आपको यह कॉन्फिडेंस आज नहीं है। इसी का सब पॉइंट नंबर टू है कि यदि हमने जिसको वोट डाला है वह व्यक्ति को वोट पहुंच रही है या नहीं, ये हमारे कॉन्फिडेंस का विषय है। Point number three, article nineteen one A जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है उसका कंप्लीट वायलेशन है, जिसमें फ्री और फेयर इलेक्शंस की इसकी जिम्मेदारी है। इसका पॉइंट नंबर डी कहते हैं। फ्री और फेयर इलेक्शंस में हमें यह कॉन्फिडेंस नहीं होता, हम सिर्फ बटन दबाने के लिए एक ऑनर होते हैं कुछ समय के लिए, उसके बाद हमें यह नहीं पता चलता कि फिजिकली चीज़ें कहाँ हैं या ये इलेक्ट्रॉनिक तरीके से कहाँ पर ये चीज़ें हैं। इसका पॉइंट नंबर ई नेक्स्ट इसका कि जैसे हम कहीं पर भी जाते हैं, हम और आप कोई भी व्यक्ति, तो हमें, हम नरेंद्र मिश्रा हैं, आप फला हैं, एक्स हैं, आप वाई हैं, आप जेड हैं, इसके लिए आधार कार्ड चाहिए, इसके लिए वोटर आईडी कार्ड चाहिए, इसके लिए आपको पासपोर्ट चाहिए। ऐसे ही ईवीएम की पर्ची जब निकले हाथ में तो हमें यह दिखना चाहिए कि फला व्यक्ति को जिसको मैंने वोट दिया है वो दिखनी चाहिए, वो सबके सामने पर होनी चाहिए। इसका पॉइंट नंबर नेक्स्ट, अब इसके साथ में इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA ने यह कह करके हर बात को खारिज किया है बार बार कि इसमें बहुत लंबी कॉस्ट आएगी। मैं आप लोगों के माध्यम से बोलना चाहता हूँ कि कुछ भी कॉस्ट नहीं आती है। एटीएम से दिन भर पर्चियाँ निकलती हैं और आप लोग देखते होंगे कि एक एटीएम की कैपेसिटी 15 से 20 लाख की होती है और उस पर्ची में आप देखते हैं कि जितने भी ट्रांजेक्शन होता है उस ट्रांजेक्शन में अमाउंट निकलता है और उसके बाद पर्ची निकलती जाती है। तो आप लोगों के मैं माध्यम से बोलना चाहता हूँ कि यह कहाँ का न्याय है कि पाँच साल में एक बार भारत देश की जनता को वोट डालने का मौका मिल रहा है और उसको लेकर के आप ये दुनिया भर की बातें मिसलेनियस आर्गूमेंट करते हैं, जो कि वर्तमान चुनाव पद्धति के आधार पर सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA और करंट रूलिंग पार्टी के अलावा भारत देश का विपक्ष, प्रतिपक्ष, नाइन, INDIA अलायंस और इसके साथ में आप लोगों ने देखा है कि INDIA अलायंस ने प्रेजेंटेशन भी देने की कोशिश किया इस मामले में, पर इन्होंने न के बराबर रखा और उसको डिसमिस कर दिया। उनका Twiter से भी उन चीज़ों को हटा दिया और उसको रिजेक्ट कर दिया एप्लीकेशन में। इसी के साथ में आप इन लोगों ने देखा है कि दो दिन पहले CONGRESS और INDIA अलायंस की जो बहुत बड़ी मीटिंग हुई थी, उस मीटिंग में आप लोगों ने देखा है कि मिस्टर राहुल गांधी जी ने इस चीज़ को स्पष्ट तरीके से बोला है, CONGRESS पार्टी ने स्पष्ट तरीके से बोला है कि भारत देश में जो चुनाव की पद्धति है वो एक तरीके से मैच फिक्सिंग की तरह हो गई है। यदि ईवीएम मशीन को हटा दिया जाए तो मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को 180 सीट से ज़्यादा नहीं मिल सकती है। तो यह भी एक ग्राउंड का विषय है। जब INDIA अलायंस भारत देश की जितने भी बड़ी रूलिंग पार्टीज हैं, 60% अपोजिशन की वोटिंग का जो प्रेजेंटेशन कर रहे हैं वो पूरे सारे लोगों के साथ में INDIA अलायंस के लोग जो पार्टीज़ में हैं वो सारे लोग विरोध कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में भी सारे वकील इसका विरोध कर रहे हैं। मुझे लगता है पूरे भारत देश में फ्री और फेयर इलेक्शन होने के लिए एक बहुत बड़ा पैरामीटर्स है। वो पैरामीटर्स के हम जिसको वोट दें वो कॉन्फिडेंटल तरीके से दिखनी चाहिए, जो इलेक्शन कमीशन उसको हाइड कर रहा है, नहीं दिखा रहा है। इसको लेकर के इसका नेक्स्ट ग्राउंड था, यानी इसका मतलब एफ। नेक्स्ट इसका बोलना चाहता हूँ जी, ground number next one. Election commission के पास, सुप्रीम कोर्ट के पास यह भी हम लोगों की दलीलें थी कि जब ये सारे चुनाव हो रहे हैं तो यह क्यों नहीं किया जा रहा है कि 100% जैसे ही पर्ची आपकी कट हो करके, यानी जो पर्ची आपको कटती हुई दिखती है, पर यह भी ध्यान रखना है कि यह पर्ची कटती हुई सिर्फ दिखती है पर कटती नहीं है, कई बार ऐसे लोगों के एलिगेशन है, तो वो पर्ची कट के फिजिकली तरीके से हमारे हाथ में आ जाए तब तक अगली पर्ची उसमें मशीन में यानी वीवीपैट में वह आगे न बढ़े। इसका ग्राउंड नंबर नेक्स्ट है। इसी का नेक्स्ट ग्राउंड की मैं बात करना चाहता हूँ। इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA जो टाइम इंटरवल पहले लगभग 14 सेकंड का होता था लाइट ब्लिंक करने का, वह भी इसको कंट्रोल करने के लिए, गड़बड़ियों को फैलाने के लिए, just like to the I am the blind person, मान लीजिए कि मैं आँख का अंधा हूँ या मुझे कम दिखाई देता है, अंधा का मतलब यहाँ पर कंप्लीट नहीं, कम दिखाई देता है, हम सेवन सेकंड में इस चीज़ को क्लैरिफाइड नहीं कर पाते हैं कि हमने जो पर्ची में बटन दबाई है वह पर्ची क्या लाइट से जो चीज़ें लाइट उसमें सेवन सेकंड की दिख रही है, उतने सेकंड में वह चुनाव संबंधित व्यक्ति को वोट पड़ा कि नहीं पड़ा, यह चीज़ें नहीं स्पष्ट हो पाती हैं। तो यह भी इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA उस लाइट को भी शॉर्ट कर दिया है, यानी सात सेकंड का कर दिया है, तो उसकी भी टाइम इंटरवल्स को बढ़ाया जाए, यह भी एक नेक्स्ट ग्राउंड है। इसके साथ में जो <clears throat> लास्ट प्रेयर है इस पूरे केस का, मैं आप लोगों के माध्यम आर्टिकल 324 और 326 को लेकर के था। 324 में आप लोगों को सबको पता है इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA के बारे में ड्यूटीज़ और उसके अपॉइंटमेंट के बारे में है, पर इसके साथ में इसको फ्री और फेयर इलेक्शंस कराना आर्टिकल 324 2 2 टू के साथ में स्पष्ट लिखा है कि फ्री और फेयर इलेक्शन कराना इसकी जवाबदेही और जिम्मेदारी दोनों है, पर यहाँ पर वो इन चीज़ों को बिल्कुल भी नहीं मान रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी सारी चीज़ों के साथ में दरमियान में टिप्पणी भी की और पूछा भी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA मुझे इस चीज़ के बारे में अवगत कराए कि उसमें इनके 100 परसेंट यदि मैं काउंटिंग कराता हूँ तो क्या इंस्टेंट है, क्या उनके एक्सपेंसेस होंगे, क्या उनको कितने टाइम चाहिए। अब इन चीज़ों को लेकर के समाधान भी हम लोगों के पास में पहले से हम लोगों ने प्रेजेंटेशन के तौर पर रख लिया है। इसके साथ में मैं यह भी बोलना चाहता हूँ, सिमिलर ग्राउंड्स में बहुत सारी पिटीशन है, सारी पिटीशनों को कोर्ट ने ऑर्डर करके टैग करने के लिए भी ऑनरेबल्स को रिक्वेस्ट करके बोल भी दिया है कि ये सारी जितनी भी इलेक्शन से संबंधित पिटीशन है उन सबको एक साथ में सुनवाई के लिए रख लिया जाए। उसमें काफ़ी सारी और भी पिटीशंस आ गई हैं जिनको टैग करने के लिए यह बोल दिया गया है। इसके साथ में नेक्स्ट टू ग्राउंड्स जो और भी हैं मैं आपसे कहना चाहता हूँ, भारत देश के अलावा वर्ल्ड की बड़ी बड़ी कंट्रीज़ यदि एक व्यक्ति की भी वोट गड़बड़ी हुई, कंप्लेन आई, तो उसने इलेक्शन कमीशन को सीधा कोर्ट ने डायरेक्शन दे करके उस चुनाव पद्धति पर ही क्वेश्चन किया और उसको बंद करा दिया। भारत देश में एक व्यक्ति यहाँ पर नहीं है, यहाँ 140 करोड़ की जनता सिवाय दो सिस्टम के छोड़ के पूरे भारत देश की जनता इस पर पूरी की पूरी तरीके से विरोध कर रही कि हमें यह फिजिकल पर्ची दिखना चाहिए, जो कि नहीं दिख रही है। मैं आपके माध्यम से यह भी कहना चाहता हूँ, कुछ कंट्रीज़ वर्ल्ड की जिनका मैं नाम भी आपके माध्यम से लेना चाहता हूँ, just like to there Germany, ये सारे हम लोगों के क्वेश्चन के ग्राउंड से। बांग्लादेश भारत देश का बाजू का पार्ट कंट्रीज़ है, उसमें भी आप देख सकते हैं चुनाव की पद्धति बड़ी फ्री और फेयर तरीके से है। इसी तरह से यूरोप की कंट्रीज़ में बहुत सारे में है, इसी की तरह से जो अमेरिकन कंट्रीज़ है उसमें भी है। अमेरिकन में लैटिन अमेरिकन कंट्रीज़ है, लैटिन अमेरिकन में आप लोग जानते ही हैं थर्टीन कंट्रीज़ के आसपास में उसके रिकॉग्नाइज मेंबर है। अफ्रीकन कंट्रीज़ है, अफ्रीकन कंट्री में आप लोग जानते हैं forty five countries there are the member of this African जो ग्रुप है उसके समूह के लोग हैं। ये सारी कंट्रीज़ में जब बंद है, वर्ल्ड की सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन रखने वाली 140 करोड़ की जनता आबादी को रखने वाली भारत देश की जो कंट्रीज़ है वह इस चीज़ को क्यों नहीं मानने के लिए तैयार है। यह सबसे बड़ा सुप्रीम कोर्ट के सामने ये दलीलें रखी गई थी।
आगे क्या रास्ता है सर?
आप लोगों के माध्यम से मैं बोलना चाहता हूँ, सत्रह तारीख के लिए यह पिटिशंस को लगा दिया गया है और इसके साथ में सारे मैटर्स की सुनवाई के लिए रख लिया गया है। इसी के साथ में यह भी बोला गया कि इसमें आपके क्या स्टैंड है, क्या एक्सपेंसेस है और क्या कितना टाइम लगेगा। ये दो चीज़ों को लेकर के इलेक्शन कमीशन को नोटिस की गई है। आगे के रास्ते ये हैं कि फर्स्ट फेज़ का जो चुनाव है वो अप्रैल में होने वाला है। इसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट में हम लोग नेक्स्ट एप्लीकेशन फाइल करने वाले हैं। इसी के साथ में सबसे महत्वपूर्ण बात दो तीन और भी है। इसमें यह भी होगा जो हम लोगों के एप्लीकेशन की यदि फ्री और फेयर इलेक्शंस हमें दिखाना ही है, करना ही है, तो 14 अप्रैल की जो डेट है उसको या तो बढ़ा दिया जाए, थोड़ा आगे कर दिया जाए संभव हो तो, और यदि नहीं है तो जो वीवीपैट की कमांड दी जाती है और उसमें वर्चुअल पर्ची हमें और आप सबको दिखती है, वह पर्ची से फिजिकल पर्ची भी छोटी सी निकल के आ जाए। जैसे आप लोग देखते होंगे कोई क्रेडिट कार्ड से आपने पेमेंट कटवाया, या आपने देखा होगा दुकानों में आप लोग जाते हैं, पेट्रोल पंप में जाते हैं, कार्ड स्वेप करते हैं, छोटी सी पर्ची निकल के आपको देते हैं। एटीएमों में आप देखते हैं प्रिंटिंग छोटी छोटी लगी रहती है, जितना आप ट्रांजेक्शन करते हैं अकाउंट का ट्रांजेक्शन होता है, साथ में आप यदि अकाउंट का अवेलेबल बैलेंस या मिनी स्टेटमेंट निकालते हैं, बड़ी छोटी छोटी पर्चियाँ निकलती हैं। ऐसे ही वीवीपैट की भी छोटी सी पर्ची होती है और वह निकालना इनके लिए आवश्यक होना चाहिए। यह हमारी अगली जल्दी ही प्रेयर होने वाली है और इसके साथ में हम लोग अर्जेंसी के लिए मेंटेन कर रहे हैं। इसी का जो दूसरा लास्ट और सबसे महत्वपूर्ण ग्राउंड है, सारे यूट्यूबरों के माध्यम से मैं आप लोगों को बोलना चाहता हूँ, पूरे भारत देश के लोगों को मैं बोल रहा हूँ, इलेक्शन कमीशन के बारे में भी मैंने कल भी बोला है। इलेक्शन कमीशन को मैं आप लोगों के माध्यम से बोल रहा हूँ कि इलेक्शन कमीशन इस चीज़ में हरकत में न आए कि जो ईवीएम से रिलेटेड कोई भी व्यक्ति आफ्टर नोटिस जो मैटर को चला रहे हैं, यूट्यूबर्स हो या कोई भी न्यूज़ चैनल्स हो, उसको डिमोनेटाइज करना या येलो करना या इसको स्पीड को कम करना। आइदर मैं इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA और यूट्यूबर्स दोनों के आपके माध्यम से बोल रहा हूं कि अगली एप्लीकेशन इसी केस में मैं ऑनरेबल जस्टिस के सामने बोलूँगा कि यह कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट का मैटर है। जब आपको यह पता है कि आपने नोटिस भी किया है, मैटर यहाँ पर पेंडिंग है, इलेक्शन कमीशन की जवाबदेही है कि वो रिप्लाई फाइल करे, किस हैसियत से, किस सेक्शन पर, किस आईटी एक्ट में, वो हमें बताएं, किस इलेक्शन कमीशन की गाइडलाइन पर लिखा है, वो स्पष्ट भी करें कि जितने भी यूट्यूबर्स हैं, अब तो फ्रंट मीडिया ज़्यादा चलाती नहीं है भारत देश की आवाज़ को, तो जो छोटे-छोटे न्यूज़ चैनल्स हैं जो पूरे भारत देश की आवाज़ बन के उभरे हैं इस समय पर, उनकी इन चीज़ों को क्यों इन्होंने बैन करके रखा है, या उनको डिमोनेटाइज करना, या उनकी रीच को कंट्रोल करना, या उनको रोकना, या उनके अकाउंट को सस्पेंड करना, ये किस नियम के तहत पर है, यह भी स्पष्टीकरण वो देंगे। यदि नहीं देते हैं और दोबारा इसी तरह से करते रहेंगे तो मैं आपके माध्यम से इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA को यह वार्निंग भी दे रहा हूं कि अगली एप्लीकेशन कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट की दायरे में जैसे स्टेट बैंक ऑफ INDIA के साथ हुआ है वह आप लोगों के साथ भी हम लोग करेंगे। इस चीज़ के लिए मैं आपसे बार बार बोल रहा हूँ, election commission of India not a part of the government, it is the part of the constitution.
बार बार मैं बोल रहा हूँ, आपके लिए पूरे भारत देश की जनता एक समान है, पूरे भारत देश की जनता के लिए आपको काम करने की आवश्यकता है।
सर नोटिस में क्या है? नोटिस में।
आप ये किसी पार्टी को प्रमोट करने के लिए, जैसा कि CONGRESS पार्टी के चेयरपर्सन, एक्स चेयरपर्सन राहुल जी ने बोला है कि यदि ईवीएम को हटा दिया जाए तो 180 सीट भी आप नहीं पाते बीजेपी। आप उन्हीं की तरफदारी करते हैं, भारत देश की जनता सफ़र कर रही है। मैं आपके माध्यम से यह message election commission of India तक यह बोलना भी चाहता हूँ, पर यदि ईवीएम से इस केस से रिलेटेड कोई इस तरह से रेड लाइन या कुछ भी आप इंक्रीजिंग को रीच को रोकते हैं तो इन्हीं चीज़ों के माध्यम से मैं सीधा कोर्ट में फाइल करूंगा और आपको तलब करूंगा और साथ में यूट्यूब को भी बोल रहा हूं, जो भी होगा मॉनिटरिंग करने वाले लोग ये चीज़ को ध्यान रखेंगे। ये मैं वार्निंग भी कर रहा हूँ। और यदि भारत देश के आर्टिकल स्पीच का फ्री और फेयर हमारी सबके आवाज़ एक्सप्रेस करने का पावर आपके पास भी है, हमारे पास भी है। हम लोग कोई वायलेशन वाली बातें नहीं कर रहे, कानूनी तरीके से जो कानून में होंगे, जो कोर्ट में होंगे, जो आफ्टर नोटिस होंगे उसके बाद हुए।
सर नोटिस बहुत बार ऐसे मामले में जारी हो चुकी है। ये नोटिस कितनी खास है, क्या है नोटिस में?
देखिए, बहुत बार पिटीशन भी फाइल होती हैं, बहुत बार के डिसमिस भी होती हैं, पर इस बार केस को आप लोगों ने देखा चुनाव के दौरान पर ही इसमें नोटिस हुआ है। आप सारे लोग देखेंगे इसमें कुछ अच्छा होने वाला है। मैं बहुत सारी चीज़ों को अभी नहीं बोलना चाहता हूँ क्योंकि इनके रिप्लाई आने के बाद, इलेक्शन कमीशन की रिप्लाई आ जाने दीजिए, उसके बाद हम आप लोगों को, सारे न्यूज़ चैनलों को और इसके साथ में पूरे भारत देश की पब्लिक डोमेन में रिप्लाई इनकी जल्दी ही आ जाएगी मुझे लगता है, क्योंकि अभी 17 का इन्होंने टाइम दिया है।
रिप्लाई कब तक करना है? रिप्लाई।
तो इसके माध्यम से मैं आप लोगों के माध्यम से बोलना चाहता हूं, तब तक के लिए फ्री और फेयर इलेक्शंस हो, पूरे भारत देश की जिम्मेदारी है। और इसके साथ में मैं बोलना चाहता हूं कि वीवीपैट की पर्ची के चुनाव हो, इसको लेकर के हम पूरी जिम्मेदारी जवाबदेही के साथ आपसे यह बोलना चाहते हैं कि मेरी लास्ट तक की यही लड़ाई रहेगी कि इस, अ, 2024 तक का जो चुनाव है वो, अ, वीवीपैट की पर्ची से काउंटिंग से और ईवीएम और वीवीपैट की पर्ची फिजिकल जो वोटिंग होगी, यानी जो पर्ची निकल के आएगी वो तीनों मिला करके ही रिजल्ट डिक्लेयर किया जाए और फिर उसके बाद सर्टिफिकेट बांटे जाए। ये मेरी अंतिम लड़ाई की और अंतिम प्रेयर है। Please, thank you.